26 feet by 33 feet house plan इसका बिल्डा बढ़िया 8 58 square feet तो स्थ्री भी एच के house plan है इस तरफ फ्लाट के इस तरफ आजाएगा 26 feet इस तरफ और इस तरफ आएगा 33 feet 33 feet इस तरफ रहेगा तो इसका जो south है इस तरफ south है और north अपर तरफ east इस तरफ है और इस तरफ रहेगा west west side और इंपेश देखिए 3 bedroom इंपेश डिजाइन किया पहले इसका जो वाल है वाल का जो color है उसको color कर देते हैं और इंच का वाल आउट साइड में फोहेट किया और इंसाइड में कितना वाल होगा पाटिसेन वाल इंपे फाइव इंच का वाल आएगा तो इस तरह आजाएगा किदर में छोड़ रहा हूँ white चाट आँ वहीं पे आपको window टाइलेट का ventilation का provision रखा है तो इस तरह आफ आप अला आजाएगा तो इहीं पे बास्तु के मतवीज मतवीज की पे design को रेडी किया तो 100% पास तु नहीं है इस तरह आएगा डाइनिंग हॉल इंपे डाइनिंग हॉल है और कीचेन इस तरह आजाएगा कि अटेटर नकार रखा है और इंपे विट्रूम हाजाएगा यह एक पैसेज मिलचाएगा चाने के लिए इंपे जैएगा विन्डू यह बेट्रूम हाजाएगा यह यह गताव एक पैसेज मिल जाएगा तो दीघ्रोम ए लेंडू बैट्रूम का एँका दायदिंग होल का वेंडू एस्तरव आजाएगा त्रुम का विंदो टाइलेटका वेंटिलेशन श्थ corners 같은 are a stay a starroom का विंडो डाएगा और इन फी अ जाएगा बेट्रूम का विंडोर नहींट से और इस तरफ स्टेयर है विभी पेसेज आ जायेगा और नहीं पर आ जाएगा विंडू, त्ट इस तरफ विंडू हो गया मेंड़ इस तरफ आएगा नहीं पर मेंड़ और आ जाएगा लोबी कि इस तरह आजाएगा किचेन का दोर किचेन के मस्टाड बेडरूम साउथ वेस्ट में मस्टाड बेडरूम और इस तरह टाइलेट वेस्ट में इस तरह आजाएगा एक बेडरूम इस तरह एक बेडरूम और इस पर लिविंग कम डाइनिंग हॉल तो स्ट्यार का आप इस तरह रखा है इस तरह गुम के इस तरह डाउन होना है थ्री फीट करके एक एक स्ट्यार का वीड रहेगा और इस तरह आप सिक्स फीट वान इंच इस तरह आजाएगा लेंडिंग भाई थ्री फीट तो बेटरूम का साइज इस तरह आप 12 फीट इस तरह भी 12 फीट वाई सरी इस तरह 10 फीट 10 फीट वाई 12 फीट का रिपाइड भी इस तरह आप आजाएगा 10 फीट और इस तरह आप 12 फीट इस तरफ 10 फीट और इस तरफ 12 फीट और इस तरफ आजाएगा 8 फीट और इस तरफ 15 फीट 4 इंच 4 इंच इस तरफ आएगा किचेन का साइज इस तरफ आप मिल जाएगा 7 फीट 7 इंच और इस तरफ 6 फीट तो लबी का जो साइज है इस तरफ 4 फीट भाई इस तरफ आजाएगा 12 फीट 5 इंच यह हो गया नेक्स चलते हैं इसका जो कॉलम पोजिशन है देखिए इस तरफ इस तरफ कॉलम पोईट करना है 10 इंच वाई 10 इंच का कॉलम आजाएगा इसको इस तरफ वाईट कर दीचे इस तरफ इस तरफ इस तरफ इंपे एक आजाएगा और इंपे इंपे और इंपे और इंपे तरफ तरफ इंपे फिप्टीन तरफ इंपे नंबर कॉलम का जोड़ाद रहेगा तेंच वाई 10 इंच का तो इसका जो बिल्डफ एडिया है एट फिप्टी एट है तो इसके लिए कॉंस्ट्रक्शन कॉस्ट जो है आ जाएगा 12.8 lakh बिल्दिंग कोस्ट बिल्दिंग कोस्ट आ जाएगा 12.8 lakhs अनली ग्राउन फ्लोर में